हाय डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है golgi Complex. तो इस टॉपिक में सबसे पहले हम इसका जो है वो इंट्रोडक्शन देखेंगे कि golgi Complex है क्या, किसने इसे डिस्कवर किया। इंट्रोडक्शन के बाद जो है हम इसका स्ट्रक्चर जो है वो डिटेल से पढ़ेंगे कि Golgi Bodies का स्ट्रक्चर क्या है, उसमें वेसिकल्स हैं, ट्यूब्यूल्स हैं, कौन-कौन से स्ट्रक्चर जो हैं वो Golgi Bodies में शामिल हैं, सिस और ट्रांस फेस कौन सा है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। और उसके बाद जो है ना लास्ट में हम इसका जो है golgi Complex का, Golgi Bodies का फंक्शन या फिजियोलॉजिकल रोल जो है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो डायग्राम भी हम देखेंगे। तो ये एक इम्पोर्टेंट सेल ऑर्गेनेली है। तो चलें चलते हैं हमारे लेक्चर की तरफ। तो <clears throat> गोल्जी, इसे Golgi Bodies भी कहते हैं, Golgi Complex की टर्म भी इसी के लिए यूज़ की जाती है। तो स्टूडेंट्स, Golgi Complex जो है ये मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली है। मेम्ब्रेन बाउंड, इसके गिर्द मेम्ब्रेन है और ये तकरीबन तमाम यूकैरियोटिक सेल्स में पाई जाती है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली। प्लांट्स में भी हमें मिलती है, एनिमल्स में भी मिलती है। प्लांट्स में जो Golgi Complex है इसे अक्सर डिक्टियोसोम्स कहा जाता है। Golgi Complex का नाम डिक्टियोसोम्स पुकारा जाता है प्लांट्स में। तो स्टूडेंट्स, अगर हम इसकी डिस्कवरी की बात करें कि Golgi Complex या डिक्टियोसोम कब डिस्कवर हुए, किसने किए, तो एक साइंटिस्ट है हमारे पास केमिलो गोल्जी। केमिलो गोल्जी ने स्टूडेंट्स इसे डिस्कवर किया था सबसे पहले। कब डिस्कवर हुए? 1889 में। तो साइंटिस्ट का नाम था कैमिलो गोल्जी, इसी बेस पे इसको नाम मिल गया Golgi Complex या Golgi Bodies. तो स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट जो है थोड़े इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि Golgi Complex जो है इसका स्ट्रक्चर कैसा है, कौन-कौन से स्ट्रक्चर जो हैं हमें इसमें मिलते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, Golgi Complex जो है इसमें एक तो स्ट्रक्चर पाया जाता है cisternae, और कुछ ट्यूबुलर ट्यूब्यूल्स होती हैं और कुछ जो हैं वो स्मॉल वेसिकल्स हैं। तो students, cisternae along with tubules and small vesicles are called Golgi complex. Golgi complex इन तीन स्ट्रक्चर्स के मिलने से कंप्लीट होता है। तो हम देखते हैं सबसे पहले कि ये cisternae जो है ये क्या है, ये कैसा स्ट्रक्चर है जो हमें Golgi Bodies में मिलता है। तो स्टूडेंट्स, जो cisternae है, these are fluid filled sacs. Fluid filled sacs हैं। इन फ्लूइड फिल्ड सैक्स को क्या कहते हैं? cisternae. और ये फ्लूइड फिल्ड सैक्स जो हैं ये पाइल अप हो जाते हैं, एक दूसरे के ऊपर ढेर लगा जाते हैं। पाइल अप जब हो जाते हैं तो ये क्या बना देते हैं? Golgi Bodies. कम से कम थ्री टू सेवन cisternae जो है मिलते हैं तो एक गोल्जी बॉडी जो है वो वजूद में आता है। तो cisternae are fluid filled sacs which pile up on each and other to form Golgi bodies. उसके बाद स्मॉल इसमें ट्यूब्यूल्स होती हैं, थोड़ी हैं, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं और स्मॉल वेसिकल्स भी हैं। सब मेम्ब्रेन बाउंड है। cisternae में भी मेम्ब्रेन है, ट्यूब्यूल्स में भी मेम्ब्रेन है और स्मॉल वेसिकल्स, इसमें सेल की सिक्रीशंस होती हैं स्मॉल वेसिकल्स में, वो भी मेम्ब्रेन बाउंड हैं। तो डियर स्टूडेंट, इस तरह से जो हमारे पास ये फ्लूइड फील्ड सैक है, इस तरह से ये इसके अंदर फ्लूइड है और बाहर मेम्ब्रेन है, ये cisternae है एक। इस तरह के बहुत सारे cisternae जो हैं वो ऐसे पाइल अप हुए हुए हैं, उन्होंने ढेर बनाया हुआ है एक दूसरे के ऊपर जो है वो ऐसे मौजूद हैं और सब के अंदर जो है वो फ्लूइड मौजूद है, मेम्ब्रेन भी है। ये एक जो है ये cisternae है। जब ये पाइल अप हो जाएगा तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास? Golgi Complex. साथ में इसके साथ कुछ एसोसिएटेड स्मॉल वेसिकल्स हैं जिसमें फ्लूइड है। इन वेसिकल्स को प्लस स्मॉल ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स भी हैं इसमें। इन सबको मिला के तीन स्ट्रक्चर्स को हम किसका नाम देंगे? Golgi Bodies का। क्या क्या है इसमें? cisternae है, ये स्टैक है, उसके बाद ये ट्यूब्यूल्स हैं और ये स्मॉल हमारे पास वेसिकल्स हैं। इन तीन स्ट्रक्चर्स के मिलने से हमारे पास Golgi Complex बनता है। अब जो एक हमारे पास cisternae है उसके दो फेसेस हैं, एक ये है अंदर वाली साइड, इसे हम कहेंगे कन्वेक्स फेस और इसे सिस फेस भी कहते हैं, और ये जो है ये फॉर्मिंग फेस भी इसे कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, जो अंदर वाली साइड है जहाँ कर्व है उसको हम कन्वेक्स या सिस फेस या फॉर्मिंग फेस कहते हैं। ये जो स्टूडेंट्स ऊपर है जो कि कनकेव है, इसको हम ट्रांस फेस कहते हैं। इसी को हम मैच्योरिंग फेस भी कहते हैं। तो जो Golgi Complex है, जो cisternae है, उसके हमारे पास दो फेसेस हैं, cis face and trans face. तो इनके मिलने से जो है हमारे पास Golgi Complex या Golgi Bodies जो है वो बनते हैं। अब थोड़ी मेम्ब्रेन की बात करेंगे कि ये जो मेम्ब्रेन है, cisternae के गिर्द भी मेम्ब्रेन है, ट्यूब्यूल्स में भी मेम्ब्रेन है और वेसिकल्स में भी मेम्ब्रेन है। ये मेम्ब्रेन किससे बनी हुई है? तो इस मेम्ब्रेन में लिपिड्स हैं हमारे पास एंड प्रोटीन्स हैं, और ये दोनों जो हैं वो इक्वल अमाउंट में हैं। Protein and lipids are in equal amount, दोनों की मिकदार बराबर है। और इसमें कार्बोहाइड्रेट्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स शुगर्स हैं इसमें, और रिलेटिवली जो दूसरी मेम्ब्रेन्स हैं सेल में उनकी निस्बत इसमें हाई कंसंट्रेशन है कार्बोहाइड्रेट्स की, शुगर्स की। तो ये बात हो गई थोड़ी सी हमारे पास मेम्ब्रेन की। उसके बाद स्टूडेंट हम बात करते हैं functions या फिजियोलॉजिकल रोल के प्लाज्म Golgi Complex जो है उसका क्या फंक्शन है, वो क्या रोल प्ले कर रही है। तो फर्स्ट फंक्शन जो है हमारे पास डियर स्टूडेंट्स वो है formation of cell wall in new dividing cells. तो स्टूडेंट्स जब सेल डिवाइड हो रहा होता है, प्लांट सेल या फंगल सेल, तो प्लांट सेल में जब डिवीजन होती है तो शुरू में जो पार्टीशन होती है फ्रेगमोप्लास्ट बनते हैं, उसमें स्मॉल वेसिकल्स आती हैं सेल के इक्वेटोरियल प्लेट पे आके एक ढेर बना देती हैं, पाइल्स बना देती हैं, जो जिन्हें हम फ्रेगमोप्लास्ट कहते हैं। वहाँ से सेल वॉल बनना स्टार्ट होती है। तो जो फ्रेगमोप्लास्ट है वो असल में यही वेसिकल्स हैं जो Golgi Complex से निकलती हैं और आके वहाँ सेल के दरमियान में पाइल अप हो जाती हैं। उसके बाद जो पॉलीसैकेराइड्स चाहिए सेल वॉल में जो इस्तेमाल होंगे उनकी सिंथेसिस भी कौन कर रहा है, Golgi Complex कर रहा है। तो ये हमारे पास पहला फंक्शन हो गया Golgi Complex का। It is involved in formation of cell wall in new dividing cells. तो नेक्स्ट फंक्शन की जब हम बात करते हैं तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट फंक्शन ये है इसका कि जो Golgi Complex हैं ये प्रोसेसिंग करते हैं ऑफ एक्सपोर्टेबल प्रोटीन्स। जो सेल से बाहर प्रोटीन ने एक्सपोर्ट होना है उसकी प्रोसेसिंग कौन करता है, Golgi Complex करता है। तो स्टूडेंट्स प्रोटीन सिंथेसिस किसका काम है, राइबोसोम्स का। राइबोसोम्स में प्रोटीन सिंथेसाइज होती है, वो फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास जाती है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाद वो आती है Golgi Complex में। वो कोई प्रोटीन एंजाइम भी हो सकता है, वो हार्मोन भी हो सकता है या कोई प्रोटीन भी हो सकती है। जब Golgi Complex में आती है तो उस प्रोटीन की प्रोसेसिंग होती है। प्रोसेसिंग करने के बाद इन्हें स्मॉल वेसिकल्स में पैक किया जाता है और फिर इन पैकेट्स को जहां इनका टारगेट है, जहां इन्होंने यूज़ होना है, वहां इसे क्या कर दिया जाता है, प्रोटीन को एक्सपोर्ट कर दिया जाता है in the form of small vesicles. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है हमारे पास, किसका, Golgi Complex का। नेक्स्ट फंक्शन जो है हम देखते हैं कि Golgi Complex का फंक्शन जो है ये सिंथेसिस करती है। सिंथेसिस दो चीज़ों की सिंथेसिस में करती है, एक ग्लाइकोलिपिड्स, ग्लाइकोलिपिड्स कार्बोहाइड्रेट्स और लिपिड्स के कॉन्जुगेटेड मॉलिक्यूल्स हैं, और सेकंड है हमारे पास ग्लाइकोप्रोटीन्स। ग्लाइकोलिपिड्स कार्बोहाइड्रेट्स और लिपिड्स के कंपाउंड हैं, जबकि ग्लाइकोप्रोटीन कार्बोहाइड्रेट्स एंड प्रोटीन के कंपाउंड्स हैं। ये दोनों जो हैं ये कॉन्जुगेट मॉलिक्यूल्स हैं। तो इनकी सिंथेसिस जो है वो कहाँ होती है? Golgi Complex में। तो डियर स्टूडेंट्स, ये आज का हमारा लेक्चर था। तो कमेंट्स में बताएं कि आप लोगों को कैसा लगा। Thank you very much.